अब देखो अगेन बात करेंगे अवतार मूवी के पार्ट टू के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, जो कि अभी के टाइम पे एवेंजर्स की एक और मूवी को world wide box office collection के मामले में पीछे छोड़ चुकी है, जिसने कि आज से 10 साल पहले यानी कि 2012 में ग्लोबली अर्न किए थे करीबन 1.5 बिलियन डॉलर्स। एंड ये एमसीयू की पहली मूवी थी जिसने की बॉक्स ऑफिस पर 1 बिलियन का आंकड़ा पार किया था, वो भी उस टाइम 2012 में। और दी एवेंजर्स का रिकॉर्ड ब्रेक करके ये मूवी वर्ल्ड की टॉप 10 हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवीज में से एक बन चुकी है, जिसमें कि अभी ये नाइन्थ पोजीशन पर है। और इसके बाद ही इसके क्रिएटर जेम्स कैमरॉन ने ये भी रिवील कर दिया कि अब ऑडियंस को अवतार का part three, part four and part five भी देखने को मिलेगा। और वो भी इस बात को लेकर बहुत खुश है कि अब उन्हें अवतार के तीनों सीक्वल्स पर काम करने का मौका मिलेगा, यानी कि जो कहानी वो ऑडियंस के सामने प्रेजेंट करना चाहते थे अब वो कर पाएंगे। इसी के साथ ही अभी के टाइम पे अवतार पार्ट थ्री की पूरी फिल्मिंग कंप्लीट हो चुकी है एंड जेम्स ने डिज्नी को करीबन नौ घंटे का कट भी हैंड ओवर कर दिया है, ये कहते हुए कि उन्हें नौ के नौ घंटे का वीएफएक्स चाहिए। और बाकी अवतार फोर की कुछ फिल्मिंग कंप्लीट हो चुकी है एंड अवतार फाइव की कहानी तैयार है, जिसके बारे में अभी ये भी सुनने में आ रहा है कि पार्ट फाइव में नावी लोग धरती पर आएंगे। और साथ ही स्टीफन लैंग अवतार फाइव की स्टोरी को पढ़ के रो भी दिए थे। और आप में से कौन कौन इसके तीनों सीक्वल्स को देखने के लिए वेट कर रहा है तो नीचे हैशटैग अवतार थ्री फोर फाइव कॉमेंट करना मत भूलना। अब बात करेंगे स्ट्रेंजर थिंग्स सीरीज के पार्ट फाइव के बारे में। तो हाल ही में इस शो को लेकर अपडेट निकल के आई है इसके कास्ट मेंबर्स की सैलरीज के बारे में। तो बात कुछ ऐसी है कि अभी के टाइम पे इस शो के पार्ट फाइव के लिए न्यू कॉन्ट्रैक्ट साइन किए जा रही है, जिन्हें डिवाइड किया गया है टीयर्स में। सो टीयर वन पे आते हैं Winona Ryder and David Harbour, जो कि शो के अंदर Joyce Byers and Jim Hopper का रोल प्ले करते हैं, जिन्हें इस बार पार्ट फाइव में काम करने के लिए 9.5 मिलियन डॉलर्स पे किए जाएंगे, यानी कि इन दोनों को पर एपिसोड वन मिलियन से ऊपर की सैलरी मिलेगी। एंड ये बात भी जानो कि अभी तक हाईएस्ट सैलरी भी टू मिलियन पर एपिसोड की है। हालांकि इससे पहले इन्हें स्ट्रेंजर थिंग्स सीरीज के पार्ट थ्री में काम करने के लिए 2.8 मिलियन पे किए गए थे, यानी कि 3.5 लाख पर एपिसोड। टीयर टू में आते हैं ये चार लोग, फिन, नोआ, केलब एंड गेटिन, जिन्हें इस बार पार्ट फाइव में काम करने के लिए सेवन मिलियन पे किए जाएंगे, यानी कि ऐसा कह सकते हैं कि पर एपिसोड वन मिलियन से थोड़ा कम। जबकि पार्ट वन में काम करने के लिए इन्हें पे किए गए थे 25 के पर एपिसोड। जिसके बाद टीयर थ्री में आते हैं ये सभी लोग, जिन्हें इस बार पे किए जाएंगे सेवन लाख डॉलर्स पर एपिसोड, यानी कि सिक्स मिलियन टोटल। और बाकी टीयर फोर में आएंगे कुछ न्यू कास्ट मेंबर्स, जिन्हें इससे बहुत ही कम सैलरी मिलेगी। वहीं अगर बात करें मिली के बारे में तो इन सभी टीयर्स में ये नहीं आती है क्योंकि इनका प्लेटफॉर्म के साथ अलग चलता है कॉन्ट्रैक्ट। इसी के साथ ही पार्ट फाइव की फिल्मिंग चालू होगी समर 2023 में एंड में भी ये शो हमें देखने को मिल पाएगा 2024 के एंड तक। एंड यहाँ से शो के बारे में एक बात नोटिस करने वाली ये भी है कि इसके पार्ट फाइव के बजट में से 70 टू 75 मिलियन सिर्फ कास्ट मेंबर्स की फीस है, यानी कि यहाँ से इस बात का अच्छा खासा आइडिया लगता है कि पार्ट फाइव कितना ज्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है। और वो भी क्यों ना, क्योंकि शो का फिनाले है भाई। अब देखो अगर बात करें you series के पार्ट फोर के बारे में, जिसे इस बार दो वॉल्यूम में स्प्लिट किया गया है, जिसमें से पहला वॉल्यूम हमें देखने को मिलेगा 9 फरवरी 2023 को और दूसरा उसके एक महीने बाद यानी कि 9 मार्च 2023 को। और अभी हाल ही में इसके एक ऑफिशियल पोस्टर को भी रिवील किया गया है, जो कि हमें साफ तौर पर इस बात की ओर इशारा करता है कि भले ही जो गोल्डबर्ग अपने अतीत से काफी दूर आ चुका है, पर अभी भी उसके दो व्यक्तित्व हैं, जिसमें से एक में वो समाज के सामने काफी इज्जतदार है और दूसरे में अभी भी वही सेम हब्सी। हालांकि अब शो के अंदर ये देखने में मजा आएगा कि आगे चल के ये किसे निपटाएगा। और बाकी अगर बात करें कि हमें शो का ऑफिशियल क्लिप कब तक देखने को मिल पाएगा, तो इस बात की हाईली चांस है कि जनवरी की एंड तक। एंड आप में से कौन-कौन शो के लिए बहुत बेसब्री से वेट कर रहा है तो प्लीज कमेंट हैशटैग you four.